आज का वीडियो अगर आपने एंड तक देख लिया तो I can guarantee you अगर आपको के फीवर हुआ हो है तो वो on the spot उतर जाए Indians not allowed, ऐसे banners सोल के अल्मुस्ट हर क्लब्स के बाहर लगे वे, Islam and Hindus out, ऐसे banners specifically Korea के Daigoo City में काफी common है Oh my God, यह क्या है, Islam out, Hindu भी लिखा इसमें अब of course, सोल के कुछ क्लब्स या फिर बाकी cities में ऐसे banners ना भी हो, फिर भी यह Korea की ground reality है अब मैं आपको एक situation बताती हूँ, सोचो अगर आप कपड़े खरीदने जाते हो और दुकान में जाते ही, जैसे आप कपड़े को छूते हो, तभी ही वो दुकान दार तुरंत उठके अपने कपड़ों को साफ करने लग जाता है, आपको कैसा लगेगा? Well, Korea में इंडियन के साथ ऐसा कही बाहर हो चुका है Have you ever faced any form or type of racism or discrimination while living in Korea? When we go for shopping, when we take look at the dresses and all, then they'll be like, they'll come very fast, they'll be sitting and relaxing, they'll just come, dash and they're like, dust it. Okay, I'm not buying. In fact, Indians ही क्या, South Korea में 10 में से 7 foreigners का ये कहना है कि उनके साथ South Korea में कभी न कभी रेसिजम जरूर हुआ है Actually, बात ऐसी है कि Britishers के बाद, अब South Koreans, Indians को untouchable और inferior मानने लग गे Same colonial historic background और हमसे भी छोटी economy होने के बाद भी, जानते हो Koreans हमें क्यों hate करते हैं? Well, सिर्फ दो ऐसे बहुत ही superficial reasons के वजे से, जिसे सुनकर आपको लगेगा कि Koreans के सोच, इतने educated country के सोच, इतने छोटी कैसे हो सकती है Only for Koreans, no Indians ये मनजर कहीं और का नहीं, बलकि हमारे ही देश का है, जहां हम Indians को ही restaurants में आना मना है Actually, आंदरप्रदेश के अनन्तपुर में, Kia Motors के manufacturing plant के आसपास करीब 15 से 20 Korean restaurants खुले होगे In restaurants में, जब The Wire ने string operation किया, तब ये reveal हुआ, कि in Korean restaurants में Indians के लिए dine-in तो छोड़ दो, वह Indians की entry तक band है In fact, in Koreans में Indians के प्रती hate इस level तक है, कि वहां restaurant का staff भी उन लोगों ने Indian नहीं रखा है, बलकि Nepali citizens रखा है Can you believe that? ये सब हमारे जमीन पर हो रहा है, सो बस सोचो अगर हमारे ही जमीन पर ये हो सकता है, तो South Korea में किस level तक का racism होता होगा So, हाली में राज, जो की एक Korea-based Indian YouTuber है, उसने अपने subtle crazy Korea इस channel पे Indians के खिलाफ हो रहे है एक काफी important issue को अपने vlog से highlight किया राज दरहसल पिछले 9 साल से Korea में रह रहा है, पर पिछले साल ही वो अपने New Delhi से आये दोस्तों को Korea कुमा रहा था तब उसके दोस्ते न उसको कहा कि clubbing के लिए चलते हैं, बट राज कभी Korea में clubbing के लिए नहीं किया था उसके लिए भी Korean clubbing के first experience होने वाला था, तो being a vlogger, राज उस experience को record करने लग गया अब जैसे ही वो पहले club में पहुचता है, देखना उसके साथ क्या होता है उनको guard बस इसलिए अंदर जाने से रोकता है क्योंकि वो इम्यन है उनसे वो guard कहता है कि ये club में तो allowed नहीं है, आगे वाले club में ट्राइ कर लो पर उस club में जाने पे तो उनका इससे भी बुरा insult होता है उस club का guard राज को ऐसे ऐसे करके उनको सीधे वहाँ से भगा देता है तीसरे club में तो उनको किसी से जखड़ा करने की भी जरुवत नहीं होती है वहाँ तो सीधे board में ही लिखा होता है Indians and Pakistanis are not allowed अब यूनो इस पूरे incident में मुझे personally सबसे ज़्यादा पुरा क्या लगा देखो ये सब जब चल रहा था ना तब कई Koreans इसे देख रहे थे पर उनमें से एक ने भी आ गया कि इन Indians के मदद करने की नहीं कोशिश की अब ज़रा वो incident याद करना जिसमें वो उन शाओट कोरियन यूट्यूबर को कुछ मुंबई में चप्री लड़कों ने च्टा था यादे बहुत वाइल हो गया था वाल, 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 वाल तब उस यूट्यूबर को बचाने कौन हाय था एक इंड्नी लड़का ये तो आया था रहास्या पूल इंसिदेंट बिंग उन्फोल्ड इंसिदेंट का व्लॉग निकाल कर उससे यूट्यूब पर अप्लोड किया था लेकिन इस इंसिदेंट में कोरियन अन्मिनस्टेशन से किसी ने भी इसे नोटस नहीं किया सो क्या हम ये मान ले कि उनके हिसाब से हमारी कोई वैल्यू नहीं है आउ आइनो आप बोलोगे कि सिर्फ एक छोटे से इंसिदेंस से ये पूरा ओपिनेन फॉर्म नहीं कर सकते हैं तो मेरी बाद छोड़ो ज़र आप खुद ही यूट्यूब पे कोरिया हेट्स इंडियन्स ये कीवर्ड टाइप करके देख लो आपको बहुत सारे ऐसे वीडियोज मिल जाएंगे जहां पर वो अपनी रेसिजम की स्टोरीज ओपनी शेयर कर रहे है उन्हीं वीडियोज में से जब मैं खुद गोत्रू कर रही थी तब एक कोरियन चैनल विविम कोया के पॉडकास में इस इंडियन लड़की ने अपना एक काफी इन्यूमन एक्सपियेंश शेयर गिया था उसने बताये कि जब भी वो कोरिया के पॉडकी पर सेट पर बैटने जाती थी तब उस सीट पर उसके बैटते ही बाकी कोरियन उठकर चले जाते थे जैसे कि वो कोई आदात ही हो चुकी है प्रॉब दुशने खुड कर बैटने पर जाने जाए कि भी रागषा पर बॉस्ली रड़की ने बताया कि उसके पुडिया फिर उसको कोरिया शुडिया था एक बार कुछ कुछ कोरिया ने गाहा था कि वजे थाओं इन्यान्स बिकुस दिलोग यानिस रिल्स गडिकृम अब बस सोचो कि अकर बच्चे ये बात बोल सकते हैं, मतलब इस सोसाइटी में ये हीट, ये रेसिसम किस हथ पेनिट्रेट हो चुका है? लाओ देखो, ये जो रेसिसम पूरा स्टेम हो रहा है, इसके पीछे के रिजन्स बहुत ही इंट्रेस्टिंग है. बात ऐसी है कि South Korea, जो दुनिया की 5th most literate country है, उन्होंने अपने beauty standards का definition इतना rigid और stereotypical कर लिया है, कि Europeans और Indians से छोड़ दो, खुद Koreans तक इस beauty standard में fit नहीं हो पाते हैं. C is the ideal bra cup size, big forms prefer pretty eyes and government bosses like high noses. Korea में कोई भी job मिलने के लिए, ये basic requirements है, and mind you, ये requirement हर Korean को job मिलने के लिए fulfill कर नहीं पड़ता है. और private organizations तो छोड़ी दो, वहाँ खुद उनकी employment ministry ही Twitter पर job seekers को कह रही है, कि अगर आपको job चाहिए, तो plastic surgery कर वालों पहले. अब इस से जदाधा में क्या ही बोलो, उनकी government खुद इसे openly support कर रही है, और इसलिए इनका hate सिर्फ Indians तक ही सीमित नहीं है, racism काफी हद तक महाँ पर foreigners के लिए in general होता है. एक example देती हूँ, तनीकी किम का, जो कि एक Anglo-Korean है और अपने graduation पूरी करके, इंग्लाइम से Korea settle होने आई थी. अब क्योंकि यहाँ पर settle होना था उसको, इसके लिए उसने किम ने job interview के लिए apply किया, और Korean norm के मुताबिक अपने resume के साथ साथ उसने अपना एक normal सा photograph भी share कर दिया. अब देखना, जिस दिन किम company में interview के लिए पहुच थी है, वो उस interview के बाद से shock हो जाती है. क्योंकि वहाँ पहुच कर interview लेना था धूर, किम को company ने अफ़रंटली reject कर दिया, क्यों जानते हों? उसको reason दिया गया कि you don't look like this photo, crazy है ना? इसके बाद भी किम को इतने rejections मिले कि वो England लोट गई, finally, बढ़ ये instance कोई पहला नहीं है, या फिर कोई unique instance नहीं है, कोरिया में ये काफी normal है, इसे actually ओईमो जसांग जुई कहते हैं, जिसका literal मतलब होता है lookism, या फिर looks are supreme, basically जिसे इंडिया में आपको सिफ resume देना होता है, इसमें, by the way, government offices भी included है, उन 900 में से 60% businesses में applicants को photo submit करना mandatory था, और आगे चलके फिर candidate का selection भी actual looks पे ही depend करता था, इसलिए Koreans में आप देखोगे कि वो अपने beauty standards को लेकर, even western foreigners को भी discriminate करते हैं, और सिफ looks और color के लिए नहीं, वहाँ पे language और region specific में discrimination होता है, आप ऐसा नहीं है कि उनके सरकार ने ये discrimination रोखने के लिए कोई कोशिश नहीं की है past में, लेकिन problem यह है कि जब भी वो ऐसा करने की कोशिश करते हैं, तब उनके सरकार ही खत्रे में हो जाती है, Actually 2016 में भी anti-discrimination bill, ऐसा एक law लाने की एक MP ने कोशिश की थी, in fact ये bill तो उस वक्त उनकी legislative committee में pass भी हो चुका था, पर government को इससे खारिज करना ही पड़ा अंत में, क्योंकि कई बड़े business trade groups और Korea Employees Federation ने इस bill का कड़ा विरोध किया, जिसके बाद सरकार को इस bill को last में खारिज करना ही पड़ा, अब देखो कोई भी सरकार उनके सुनेगी क्योंने, आखिर party fund तो इनी company से ही आना है, और देखो इस पर सरकार की भी complete गलती नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि ये लुकिजम का जो concept है, वो Korean society में काफली deeply penetrate हो चुका है, उनका mindset ही ऐसा हो गया है, कि आप इसी बात से सोच लो, वहाँ बच्चों को, सोचो graduation gift में क्या मिलता होगा, plastic surgery, yes, और ये बात में हवे में नहीं बोल रही हूं, उनकी government medical tourism की website proudly ये बात कहती है, और आप ज़नरल भी आप देखोगे तो बहुत सारे ऐसे वीडियो से जहापे को एक्सेप करते हैं, कि उनके country में लुकिजम काफी जादा कॉमन है, लुकिजम, Koreans madly care about their appearance, this is why Koreans take plastic surgery a lot, और अब जहाँ लुक्स इतना जादा demand में हो, तो बेचने वाले थोड़ी ना चुप बैठने वाले हैं, इसलिए आप देखोगे वहाँ metro station पे, bus के उपर, building के छट पे, हर जगा पे आपको सिर्फ और सिर्फ plastic surgery के ही ads देखने मिलेंगे भर-बर के, अब तक तो हम in general hate की और racism की बात कर रहे थे, पर Indians के लिए तो specifically इनका hate next level है, अब ऐसा क्यों? इसके पीछे दो reasons है, जैसे मैंने बताया, Koreans काफी पड़े लिखे हैं, उनकी literacy rate 19.8% है, पर क्या फायदा? उनकी youth का unemployment rate जानते हो कितना है? जिसमें actually इनकी खुद की mindset का ही बहुत बड़ा रूल है, मतलब आप ही देखो, क्या India में, क्या US में, क्या Europe में पड़े लिखे लोग छोटे-मोटे jobs नहीं करते हैं, लेकिन this is not the case in Korea, So currently Korean industrial and farming sectors में बहुत हेवी shortage of workers फेस हो रहा है, मतलब आप सोचो, situation वहां की इतनी बत्तर है कि Korean सरकार को blue collar workers को बाहर से import करना पड़ रहा है, बस इसलिए, क्योंकि उनका youth बड़े लिखे होने की वज़े से, ऐसे छोटे-मोटे jobs नहीं करना चाता है, So, ये background हम समझ गए, अब देखो, अब तक आपको यही लगता हो गया कि Indians वहाँ पढ़ने लिखने हैं और IT jobs के लिए ही mostly जाते हैं, पर ये सुफ वन साइड ऑफ ज़े स्टोरी है, असल में बहुत सारे Indians ऐसे भी हैं, जो वहाँ पे कई चोटे-मोटे jobs करते हैं, जैसे कि हम बहुत सारे सेक्टर में वोकर्स की शॉटेज ना हो, अब देखो, यहाँ रेसिजम अगेंस इंडिया एकदम जाता इसी लिए है, क्योंकि Koreans का मेंटालिटी यह है, कि Indians हमारे यहाँ पे छोटी-मोटे jobs करते हैं, इसके अलाफा दूसा रीजन तो इनके हाँ पे रेसिजम ब International Economic Policy ने पूरे Korea में एक interesting survey किया था, जिसमें ही कई Koreans ने यह openly accept किया था, कि हम Indians को unsafe, underdeveloped और old-fashioned समझते हैं, आच्छली देखो, root problem पता है क्या है, इनकी भी इसमें उतनी गलती नहीं ऐसा कह सकते हैं, जादा major गलती है information gap की, आच्छली यह Koreans हम Indians के बारे में कुछ जानते ही नह Indian सी रहते हैं, और tourists भी करीब वहाँ पर हर साल एक लाग लोगी जाते हैं, तो ऐसे में बाकी लोगों से Indian culture के बारे में उन्हें बहुत ही कम पता चलता है, और रही बात Indian government की, तो हमारे देश और Korea में official diplomatic ties भी काफी comparatively late 1973 के आसपास ही हुए थे, याने करीब आज़ादी के 30 स इससे पहले तो उनके प्राइम मिनिस्टर हमारे देश को दुश्मन देश समझते थे, उन्हें लगता था कि हम एक communist ideology को support करने वाले देश है, क्योंकि हम रश्या के एक अलाई थे और South Korea, US का अलाई था, जो कि एक capitalist country था, सो मैं आपको बस दोनों साइड का perspective बताने की कोशि कर देना चाहिए, ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ, in fact हमारा तो culture ही अतिती देवभवका है, मैं बस ये कह रही हूँ कि it's high time कि हम Indians ये समझ जाए, कि हाँ, दूसरे देशों की respect करना, उनके culture को follow करना, उनसे अच्छे aspects उठाना, ये बिल्कुल अच्छी बात है, लेकिन एक दूसरे देश की इज़त करते वक्त हमें अपनी respect नहीं खोनी है, मुझे actually काफी सारे ऐसे random वीडियोस मिलें, जहाँ पे लोग अपना personal opinion शेर कर रहे थे, जब मैंने और देखना शुरू किया, तो मुझे बालों पड़ा, yes, actually काफी सारे South Koreans, Indians को hate करते हैं, उनके खिलाब उनके मन में बहुत जादा racism है, तो मैं बस आपको ये एक alternate perspective देना चाहती थी, कि no doubt अगर आपको के ड्रामा देखना है, आपको पसंद जरूर देखिये, लेकिन इतना जरूर याद रखिये, कि this should not be at the cost of your self-respect, our self-respect, and again ये मेरा opinion है, to each to its own, आपका क्या opinion इस बात मे ये आपके हिसाब से हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, आपके जो भी opinions है मैं सरनी जे comment section में शेयर करना, वर इतना ज़रूर मैं जानती हूँ, कि काफी कम लोग इसके बारे में जानते हैं, तो प्लीज जितना हो सके इस वीडियो के थू हमें awareness raise करना है, अपने friends, अपने family, जिन थी, वही Canadian government ने almost India के साबने घुटने टेक दिये, और वो कौन से reasons है जिस वज़े से India students Canada जैसे देश को boycott कर रहे है, बहुत interesting reasons है, कुछ scams का angle है जो Canadian government students के साथ कर रही है, अगर आप वो देखना चाहते हो, तो हमने इस वीडियो में detail में cover कर लिया है, आप यहाँ पे click करके आप सुदेख सकते है, चाहते